आज का हमारा टॉपिक है alpha decay. It is the phenomena of emission of an alpha particle from a radioactive nucleus. जब आप एक रेडियोएक्टिव न्यूक्लियस से Alpha पार्टिकल को निकालते हो तो हम कह सकते हैं कि Alpha decay आपका हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक जनरल इक्वेशन ले लेते हैं। हमने एक एटम ले लिया एक्स। जब आपने इससे Alpha पार्टिकल निकाला टू, तो इसका जो न्यूक्लियस है वो आपका जेड माइनस टू हो जाएगा, और जब आप मास नंबर फोर निकालोगे तो इसका न्यूक्लियस जो है वो ए माइनस फोर हो जाएगा। तो इसको हम पेरेंट न्यूक्लियस कहते हैं, इसको डॉटर न्यूक्लियस कहते हैं, और ये आपका हीलियम पार्टिकल एमिशन इसमें हो रहा है, ठीक है। तो ये आपकी Alpha पार्टिकल एमिशन की इक्वेशन है। अब एक एग्जांपल के लिए हम एक यूरेनियम एटम ले लेते हैं। यूरेनियम एटम का एटॉमिक नंबर है 92 और मास नंबर है 238। तो आप समझ सकते हो कि जब आपका हीलियम पार्टिकल इसमें से एमिट होगा Alpha पार्टिकल, तो आपका जो नया पार्टिकल बनेगा उसका एटॉमिक नंबर 90 होना चाहिए और यहाँ से देखने पर मास नंबर होना चाहिए 234। तो ये रहता है आपका थोरियम का। तो यूरेनियम कन्वर्ट हो जाएगा थोरियम में जब एक Alpha पार्टिकल एमिट होगा, और साथ में निकलेगी आपकी क्यू, इसमें डिनोट करता है एनर्जी के लिए, तो ये एनर्जी लिबरेट करेगा। अब एक्सप्लेनेशन दी गई है कि Alpha decay क्यों होता है, तो इसमें इन्होंने कहा the potential energy of an alpha particle depends upon two components. तो आपकी potential energy inside the nucleus जब Alpha पार्टिकल होगा तो ये दो फैक्टर पे डिपेंड करेगी, एक तो होगी न्यूक्लियर एनर्जी और दूसरी होगी कूलम्स रिपल्सिव फोर्स। क्योंकि Alpha पार्टिकल एक पॉजिटिव पार्टिकल है तो न्यूक्लियस के अंदर उसके अंदर कूलम रिपल्सिव फोर्स भी होगी प्लस न्यूक्लियर एनर्जी भी रहेगी जो आपके न्यूक्लियॉन एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। तो जैसा कि हमें पता है कि कूलम रिपल्सिव फोर्स तो एक्ट नहीं कर पाती उसमें ज़्यादा स्ट्रांगली, क्योंकि न्यूक्लियर फोर्स आपकी ज़्यादा रहती है। पर द न्यूक्लियर कंपोनेंट, अब ये कहता है कि the nuclear component of a potential energy of alpha particle sharply drops as its separation from nucleus increases, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ, अगर ये डायग्राम हम देख रहे हैं कि जब तक तो आपके न्यूक्लियन are not distance के अंदर है तब तक तो आपके जो न्यूक्लियर एनर्जी वो ज़्यादा डोमिनेट करेगी, लेकिन जैसे ही आपका न्यू, जो न्यूक्लियन है वो are not, जो उनके मिनिमम डिस्टेंस है बिटवीन जो हमने रखा हुआ है एट फर्मी के करीब, ठीक है, तो वहाँ तक ये पहुँच जाता है, तो उसके बाद आपका जो है वो न्यूक्लियर फोर्स ख़त्म हो जाती है, न्यूक्लियर फोर्स का जो इफेक्ट है ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाता है, और यहाँ पे आपकी रिपल्सिव फोर्स एक्शन में आ जाती है, और रिपल्सिव फोर्स क्या करेगी Alpha पार्टिकल को, वो न्यूक्लियस से दूर भेज देगी, ठीक है, और इस तरह से आपका क्या होगा, Alpha पार्टिकल एमिट हो जाएगा। पर अब इन्होंने जो क्लासिकल physics है वो कहती है कि जो आपका Alpha पार्टिकल है उसके अंदर मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आपकी four to nine mega electron volt हो सकती है, ठीक है। तो four to nine mega electron volt वाली Alpha पार्टिकल एक पोटेंशियल बैरियर जो 25 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का है उसको कैसे एस्केप कर सकता है। जो न्यूक्लियस का पोटेंशियल बैरियर है, मतलब न्यूक्लियस से बाहर निकलने के लिए हमें कम से कम 25 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी चाहिए, ठीक है। तो Alpha पार्टिकल की मैक्सिमम एनर्जी ही 9 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो इतनी एनर्जी से क्या वो बाहर निकल सकता है? तो क्लासिकल physics कहती है कि ये पॉसिबल नहीं है।
But quantum mechanically there is a small but finite probability that the particle may pass through the barrier if its energy is insufficient to cross the barrier height. ठीक है, लेकिन क्वांटम physics कहती है कि बार बार जो वो, अ, कोशिश करता है तो उसमें एक, एक प्रोबेबिलिटी रहेगी कि आपका जो, अ, Alpha पार्टिकल है वो, अ, लीक आउट होके या किसी भी वे से पोटेंशियल बैरियर को क्रॉस करके बाहर निकल सकता है। इस इफेक्ट को कहा जाता है टनलिंग ऑफ the nucleus. तो क्वांटम physics के बेस पे हम कह सकते हैं कि Alpha पार्टिकल एस्केप कर सकता है। तो ये थी आपकी एक्सप्लेनेशन Alpha decay की। इसके बाद हम बात करेंगे Beta decay की। तो Beta decay क्या है वो आपको, अ, पहले पता है कि एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन जब आपके न्यूक्लियस से होगा तो हम उस प्रोसेस को Beta decay कहते हैं। It is the phenomena of emission of an electron from a radioactive nucleus. In general जब इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा तो एटॉमिक नंबर आपका एक बढ़ जाएगा और मास नंबर आपका सेम ही रहेगा। तो माइनस वन ई जीरो इसमें आपका Beta पार्टिकल को रिप्रेजेंट कर रहा है और क्यू आ गया जो एनर्जी लिबरेट होगी। एग्जाम्पल के लिए हम थोरियम ले लेते हैं। थोरियम जब Beta पार्टिकल एमिट करेगा तो ये बन जाएगा पेलेनियम 91 और उसका मास नंबर 234 रहेगा। तो ये आपका Beta पार्टिकल है प्लस आपकी एनर्जी इसमें रिलीज होगी। अब ग्राफ इसमें दिया गया आपको Beta पार्टिकल और एटॉम, अ, their number का। तो ये ग्राफ थोड़ा अनसर्टेन सा, अ, ऑब्जर्व किया गया, ठीक है। साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया ग्राफ को तो उन्होंने कहा कि most of the Beta particle, जो मैक्सिमम Beta पार्टिकल हैं उनकी एनर्जी आपकी बहुत ही कम है। ये एनर्जी यहाँ इतनी सी एनर्जी है उनकी और बहुत ही कम। अगर इस लाइन को देखा जाए तो ये नंबर दिखा रहा है और ये आपको लाइन दिखा रही है एनर्जी की। तो एनर्जी ये मैक्सिमम है यहाँ पे, जिसको एंड पॉइंट एनर्जी कहा गया है। ये आपकी एनर्जी जो है ये सिर्फ थोड़े से पार्टिकल ही दिखा रहे हैं, ठीक है। बहुत कम पार्टिकल मैक्सिमम एनर्जी से निकल रहे हैं। जो इसने दो पॉइंट दिए कि most of Beta particle emitted carry small energy, बहुत सारे पार्टिकल कम एनर्जी के साथ निकल रहे हैं, बहुत ही कम पा-, Beta पार्टिकल ऐसे हैं जिनके पास मैक्सिमम एनर्जी है, कॉल्ड एंड पॉइंट एनर्जी। लेकिन कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी कहती है कि जब Beta पार्टिकल निकल रहा है तो एनर्जी आपकी बराबर निकलनी चाहिए, ठीक है। तो ये जो अबव टू स्टेटमेंट्स हैं ये law of conservation of energy को वायलेट कर रहे हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है कि Beta पार्टिकल कभी ज़्यादा एनर्जी से निकल रहा है, कभी कम एनर्जी से निकल रहा है, तो एनर्जी तो दोनों केस में बराबर होनी चाहिए। और एक और चीज़ इसमें पॉइंट आउट की गई कि conservation of angular momentum is also violated. Conservation of angular momentum भी इसमें वायलेट हो रहा है, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन है या Beta पार्टिकल है उसकी जो स्पिन होती है वो होती है one by two H upon two pi, मतलब हाफ स्पिन आपकी, अ, अगर Beta पार्टिकल निकल रहा है तो हाफ स्पिन में चेंज आना चाहिए, जो आपका नया पार्टिकल निकलना चाहिए उसकी हाफ स्पिन डिफरेंट होनी चाहिए, मतलब आधी स्पिन के ज़्यादा स्पिन के साथ वो बाहर निकलना चाहिए। लेकिन जो एक्चुअल प्रैक्टिस में देखा गया वो स्पिन में कोई चेंज नहीं देखा गया, या तो चेंज नहीं था या फिर एक इंटीग्रल चेंज था, मतलब हाफ कहीं नहीं आ रहा था, या तो वन था या फिर जीरो था। तो ये जो इंटीग्रल चेंज देखा गया या नो चेंज देखा गया, तो इससे पता चल रहा है कि जो Beta पार्टिकल एमिशन है वो हमारे एंगुलर मोमेंटम के कंजर्वेशन को भी वायलेट कर रहा है, ठीक है। तो इस वायलेशन को रिमूव करने के लिए हमारे पास न्यूट्रिनो हाइपोथेसिस आई, एक नया टॉपिक आ गया न्यूट्रिनो हाइपोथेसिस, जो पॉली ने आपको एक्सप्लेन किया था। Pauli resolve the problem by postulating that beta decay is always accompanied by another particle of zero rest mass. Pauli ने कहा कि जो आपकी प्रॉब्लम आ रही है, जैसे आपकी एनर्जी कंजर्व नहीं हो रही है, एंगुलर मोमेंटम कंजर्व नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि एक और पार्टिकल साथ में निकलना चाहिए जिसका रेस्ट मास तो जीरो रहेगा, ठीक है, जीरो रेस्ट मास होगा और चार्ज भी उसके ऊपर जीरो रहेगा, मतलब न्यूट्रल भी है। लेकिन वो पार्टिकल कैसा होना चाहिए, उसको एंटी न्यूट्रिनो दिया गया, वो पार्टिकल ऐसा होना चाहिए कि जब आपका लो एनर्जी Beta पार्टिकल निकल रहा है तो वो फिर हाई एनर्जी वाला निकलना चाहिए साथ में, और जब आपका हाई एनर्जी का Beta पार्टिकल निकल रहा है तो उसकी एनर्जी लो होनी चाहिए। तो that means दोनों की मिला के नेट एनर्जी आपकी मैक्सिमम हो जाएगी, ठीक है। तो जब आपका Beta पार्टिकल लो एनर्जी है तो एंटी न्यूट्रिनो आपका ज़्यादा एनर्जी वाला होगा, और जब आपका Beta पार्टिकल ज़्यादा एनर्जी का है तो इसकी एनर्जी कम होगी। तो that means ये कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के जो हमारी प्रॉब्लम आ रही थी उसको सॉल्व कर रहा है। साथ में इन्होंने कहा जो एंटी न्यूट्रिनो है इसकी जो स्पिन होगी वो वन बाय टू होगी। तो that means एक Beta पार्टिकल निकल रहा है उसकी भी वन बाय टू है, और न्यू एंटी न्यूट्रिनो जो निकल रहा है उसकी भी वन बाय टू है। तो one by two plus one by two क्या हो जाएगा आपका एक इंटीजर, ठीक है। तो इस तरह से जो इंटीग्रल जो हमारी एंगुलर मोमेंटम में भी आपके जो वायलेशन आ रही थी वो भी ये एंटी न्यूट्रिनो सॉल्व कर रहा था, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, न्यूट्रिनो हाइपोथेसिस से वो जो आपका Beta decay एमिशन में जो हमारी वायलेशन हो रही थी उनको रिमूव कर सकते हैं। तो ये थी आपकी न्यूट्रिनो हाइपोथेसिस और ये था आपका Beta decay का एक्सप्लेनेशन, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे Gama decay की। तो Gama decay क्या है, एक आपकी एनर्जी है, रेडिएशन है, एनर्जी रेडिएशन है जो आपकी न्यूक्लियस से एमिट होती है। इनका मास नंबर भी आपका क्या रहता है, जीरो रहता है, और इनके ऊपर चार्ज भी कोई नहीं होता है। तो जो Gama decay हो रहा है, Gama decay का फिनोमिना है, वो साइंटिस्ट ने कैसे एक्सप्लेन किया। उन्होंने कहा कि जिस तरह से इलेक्ट्रॉन आपके सर्कुलर ऑर्बिट्स में घूमते हैं, वैसे ही न्यूक्लियॉन भी आपके न्यूक्लियस के अंदर सर्कुलर ऑर्बिट में घूमते हैं। और जैसे हम कहते हैं कि जब इलेक्ट्रॉन आपकी एक्साइटेड स्टेट से लोअर स्टेट में जंप करता है तो वो रेडिएशन एमिट करता है, ठीक है। इसी तरह जब न्यूक्लियॉन भी अपनी एक्साइटेड स्टेट से लोअर स्टेट में जंप करेंगे तो वो भी एनर्जी एमिट करेंगे in the form of gamma radiations, ठीक है। तो इस तरह से आपका Gama decay को एक्सप्लेन एक्सप्लेन किया गया साइंटिस्ट के द्वारा। इसके बाद हमारे पास न्यूक्लियर रिएक्शंस हैं। न्यूक्लियर रिएक्शन आपने पढ़े हैं, जैसे हमारे पास न्यूक्लियर फिजन है। फिजन मैंने आपको पहले भी बताया है, स्प्लिटिंग ऑफ हैवी न्यूक्लियस। जब दो लाइटर न्यूक्लियाई में कोई न्यूक्लियस स्प्लिट करता है तो उसको हम न्यूक्लियर फिजन कह देते हैं, ठीक है। न्यूक्लियर फिजन के ऊपर ही आप, आपका न्यूक्लियर चेन रिएक्शन है। न्यूक्लियर चेन रिएक्शन भी आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा या नाइन्थ क्लास में।
न्यूक्लियर चेन रिएक्शन में क्या होता है, जब एक स्लो न्यूट्रॉन किसी रेडिएक्टिव सब्सटेंस के ऊपर स्ट्राइक करता है, तो जैसे हम यूरेनियम कह देते हैं, यूरेनियम 235 लेते हैं हम, तो जब स्लो न्यूट्रॉन इसको स्ट्राइक करेगा तो ये क्या करेगा, तीन हिस्सों में टूट जाएगा। जो आपका यूरेनियम है उसके थ्री पीसेस हो जाएँगे। अब जब आपके थ्री पीसेस होंगे तो साथ में हमारे तीन नए न्यूट्रॉन भी जनरेट होते हैं, ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है, ये अपने आप जनरेट होंगे। और जब ये जो जनरेट किए गए न्यूट्रॉन है इनको स्लो किया जाए, जैसे मॉडरेटर का यूज़ हम करते हैं, तो ये फर्दर आपके जो आपके रेडिएक्टिव एलिमेंट बने हैं नए, इनको फर्दर से स्प्लिट कर देते हैं और ज़्यादा। तो इस तरह से आपका क्या होगा, लगातार आपके जो रेडिएक्टिव एलिमेंट है उनकी स्प्लिटिंग होती जाएगी और इस तरह से आपकी एक चेन बन जाएगी और इस तरह के प्रोसेस को हम चेन रिएक्शन कह देते हैं, ठीक है। इसी चेन रिएक्शन के बेस पे हम Nuclear reactor बनाते हैं। Nuclear reactor होता है ऐसा डिवाइस जो आपका कंट्रोल्ड न्यूक्लियर चेन रिएक्शन करता है। अब हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं इसको हमने समझना है। सबसे पहले हम बात करेंगे Nuclear reactor की। तो Nuclear reactor कैसा डिवाइस है जो आपको एनर्जी लिबरेट करता है but in a controlled manner, ठीक है। तो कैसे तैयार करते हैं, इसमें हमारे पास न्यूक्लियर फ्यूल रहता है, जैसे यूरेनियम 230 हम जनरली यूज़ करते हैं। मॉडरेटर है, मॉडरेटर आपका हैवी वाटर, हैवी वाटर ज़्यादातर मॉडरेटर के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास कंट्रोल रॉड्स हैं, कंट्रोल रॉड्स हैं जो आपके न्यूट्रॉन को एब्जॉर्ब कर सके। एब्जॉर्ब मतलब जब हमें न्यूट्रॉन ज़्यादा नहीं चाहिए तो हम उनको एब्जॉर्ब करवा देते हैं। तो they they have a ability to capture the slow neutrons. तो कैप्चर कह सकते हो या एब्जॉर्ब कह सकते हो, वो दोनों बातें एक है। कूलेंट जैसे आपका गर्म ना हो ज़्यादा आपका रिएक्टर, तो उसके लिए हम कूलेंट का यूज़ करते हैं जो हीट को रिमूव करता है आपके Nuclear reactor से, ठीक है। और शील्डिंग है, आपको पता है Nuclear reactor से हार्मफुल रेडिएशंस निकलती हैं तो हमें उनको शील्ड करना पड़ता है। तो जनरली हम कंक्रीट वॉल लगा लेते हैं two to two point five metre thick, ठीक है। तो ये कुछ एक आपके कंस्ट्रक्शन है इसकी जो आपके Nuclear reactor है। अब ये काम कैसे करता है, हम क्या करते हैं इसमें फिजन चैम्बर के अंदर यूरेनियम रॉड्स डाल देते हैं। यूरेनियम रॉड्स को हम स्लो न्यूट्रॉन, अब न्यूट्रॉन जब आएगा, जैसे फास्ट न्यूट्रॉन आपने इग्निशन का काम करेगा न्यूट्रॉन इसमें, जैसे फास्ट न्यूट्रॉन आपने इसके अंदर भेजा, जो मॉडरेटर है, मॉडरेटर क्या करता है, वो न्यूट्रॉन की स्पीड को स्लो कर देता है। तो मॉडरेटर का काम है इसमें सिर्फ न्यूट्रॉन की स्पीड को कम करना। तो मॉडरेटर न्यूक्लियस से टकराएगा, उसके फ्रेगमेंट्स टूटेंगे और हमारे पास तीन नए न्यूट्रॉन बन जाएँगे। अब मुझे इसको कंट्रोल करना है, मैं नहीं चाहता हूं कि ज़्यादा चेन रिएक्शन और ब्लास्ट हो जाए, आपका Nuclear reactor ही फट जाए, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, तीन में से दो को एब्जॉर्ब कर लेते हैं बाय यूजिंग कंट्रोल रॉड्स, ठीक है। जो कैडमियम बोरोन रॉड्स हैं उसमें उसने दो को तो क्या कर लिया, कैप्चर कर लिया, सिर्फ एक को आगे जाने दिया। अब वो एक क्या करेगा, फर्दर तीन रिएक्शन में, थ्री फ्रेगमेंट्स में आपके यूरेनियम को तोड़ेगा, फिर वो एनर्जी लिबरेट करेंगे। एनर्जी लिबरेट करेंगे तो कंट्रोल करने के लिए बाकी के दो हम फिर से एब्जॉर्ब कर लेंगे और सिर्फ एक को ही अलाउ करेंगे, ठीक है। इस तरह से हमारा जो जो रिएक्शन है वो होता रहेगा और हम उसको कंट्रोल भी करते रहेंगे बाय यूजिंग कंट्रोल रॉड्स, ठीक है। और जो हीट जनरेट होगी वो हीट कूलेंट क्या करेगा, लेके आगे एक बड़े से टैंक में जिसमें हमने हीट एक्सचेंजर रखा हुआ है, ये हीट को यहाँ से एब्जॉर्व करेगा और उसको किसी भी वाटर, कोई भी लिक्विड आप ले सकते हो, आ, हो सकता है वाटर हो या कोई और लिक्विड हो, उस वाटर को ये क्या करेगा, हीट अप करेगा। हीट होने से वाटर की स्टीम तैयार होगी और स्टीम को हम टरबाइन में भेजते हैं और टरबाइन से आपकी क्या होती है, इलेक्ट्रिक जनरेशन होती है। तो बड़ा सिंपल से स्टेप्स हैं। हीट यहाँ से जनरेट की जाएगी ना कंट्रोल्ड मैनर। हीट जनरेट होने के बाद वो क्या करेगा, उसको ट्रांसफ़र करेगा किसी दूसरे हीट एक्सचेंजर की हेल्प से, हम उसको वाटर में ट्रांसफ़र करेंगे। वाटर स्टीम अप होगा, स्टीम अप होके वो टरबाइन को रोटेट करेगा और हमारे को इलेक्ट्रिक जनरेशन हो जाएगी, ठीक है। और कोल्ड वाटर फिर से वापस उस टैंक में आ जाएगा। तो ये आपका Nuclear reactor रहता है। इसका यूज़ हमें पता है, आपने देखा होगा मेडिसिन में इसका यूज़ कर सकते हैं, रेडियोएक्टिव आइसोटोप बनाने में यूज़ करते हैं, जो मेडिसिन में या एग्रीकल्चर में यूज़ की जाती है। पावर जनरेशन तो इसका कॉमन एग्जाम्पल है। प्रोपल्शन ऑफ शिप्स, जैसे रशिया ने आपकी न्यूक्लियर सबमरीन बनाई हुई है, तो उसमें भी हम क्या करते हैं, सबमरीन्स में भी Nuclear reactor का यूज़ करते हैं। उसके अलावा जो आपके कैंसर की ट्रीटमेंट रहती है, वहाँ पे भी हाई इंटेंसिटी की रेडिएशन तैयार करने के लिए हम Nuclear reactor का यूज़ करते हैं। तो Nuclear reactor का यूज़ तभी किया जा सकता है जब हम उसको कंट्रोल करेंगे, अदरवाइज आपको पता है कि न्यूक्लियर वेपन अगर फट जाते हैं तो कितना बड़ा डिजास्टर क्रिएट हो सकता है। तो यही इस जो आपके Nuclear reactor की एडवांटेज है कि हम इससे हीट ले रहे हैं but in a controlled manner. तो आज के लिए इसके बाद इसमें एक और टॉपिक रहता है न्यूक्लियर फ्यूज़न। न्यूक्लियर फ्यूज़न का टॉपिक भी है, जब टू लाइट न्यूक्लियाई आपके कंबाइन होते हैं तो आपके पास क्या आ जाता है, एक हैवियर न्यूक्लियस आ जाता है और साथ में हमारे पास large amount of energy liberate होती है। Distinction between nuclear fission and nuclear fusion ये आप बुक से भी कर सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ कर देता हूँ। जो न्यूक्लियर फिजन है उसको स्टार्ट करना थोड़ा ईजी है, क्योंकि उसके लिए हमें कोई टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट नहीं रहती है। जो न्यूक्लियर फ्यूजन है उसके लिए हमें टेन रेस्टोर सेवन केल्विन का टेम्परेचर पहले तैयार करना पड़ता है, तभी आप हाइड्रोजन मेटल को मेल्ट कर सकते हो। आप समझ सकते हो कि हाइड्रोजन मेटल को मेल्ट करना है, एटम को मेल्ट करना है और फिर उनको फ्यूज़ करना है, आपस में जोड़ना है, ठीक है। तो इतने जो आपका स्ट्रॉन्ग एटम होता है उसको मेल्ट करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत रहती है। तो सबसे पहले उसको स्टार्ट करने के लिए आपको एनर्जी की ज़रूरत है जो बहुत ज़्यादा है, टेन स्टार सेवन केल्विन, जो एक लेबोरेटरी में तैयार करना थोड़ा मुश्किल है। हाँ, उसके बाद जब वो मेल्ट करके फ्यूज़ होएंगे, जब जुड़ेंगे, तो जो एनर्जी निकलेगी वो बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट की निकलेगी, ठीक है। वो हम कह सकते हैं कि वो न्यूक्लियर फ्यूजन से भी ज़्यादा अमाउंट की एनर्जी हमें लिबरेट करके देता है, लेकिन उसको इनिशिएट करना थोड़ा मुश्किल है। और जो न्यूक्लियर फ्यूजन है इसमें आपकी हार्मफुल रेडिएशंस निकलती है, लेकिन न्यूक्लियर फ्यूज़न में ऐसा नहीं होता है। न्यूक्लियर फ्यूज़न में जनरली आपकी हार्मफुल रेडिएशन नहीं निकलती है, ठीक है। तो ये कुछ एक बेसिक बातें हैं इसमें, बाकी इसके अलावा आप बुक से इसको पढ़ सकते हो। तो इसके साथ ही हमारा एटम एंड न्यूक्लियाई का यूनिट खत्म होता है। आज के लिए इतना ही काफ़ी।